इस समय की सबसे बड़ी खबर आ दी है वार्टसप की तरफ से जहां वार्टसप ने सीधर तोर पे कह दिया है कि अगर इसी तरह भारत में चलता रहा तो तो वार्टसप जल्दी भारत देश छोड़ के जाने वाला है जी हाँ गाइस आपने बिल्कुल ही सही सुना काईस अकर वार्टसप सफ mniej भारत में बंद हो गया तो इसमे भारत सरकार की पूरी की पूरी गल्ती निकली जाएगी आज तक जितने भी भारत में बैन हुए हैं अगर उनके बारे में कहा जाये तो वो भारत का डेटा दूसरी देशन में जाके लिक करते थी लेकिन से guys इस बार तो उल्टा ही पड़ गया अब की बार WhatsApp ने किसी भी यूजर का डेटा नहीं लिग किया बलकिन भारत सरकार खुद चाहती है कि WhatsApp अपने भारती यूजरों का डेटा लिग करे जी हाँ आपने बिल्कुल ही सही सुना आपको बता दो कि भारत सरकार यह चाहती है WhatsApp अपने उस encryption को हटा दे जिससे यूजर का डेटा सभी बहुत ज़्यादा सिक्योर हो चुका है आप लोगों को ये बात तो पहले से ही पता होगी WhatsApp in-to-in encrypted chat को रखता है in-to-in encrypted का मतलब यह होता है कि दो व्यक्तियों के अलावा कोई भी तीसरा व्यक्ति दखल अंदाजी नहीं कर सकता उन दोनों व्यक्तियों के बीच में यहां तक कि ये WhatsApp भी खुद नहीं कर सकता क्योंकि ये privacy policy के खिलाफ है लेकिन से भारत सरकार यही कराना चाहती है इस मामले को लेकर WhatsApp ने सीधे तोर पर यह कर दिया कि अगर भारत सरकार ने कोई भी जोड़ जबर्जस्ति की तो हम भारत से WhatsApp की सर्विस जल्दी बंद कर देंगे इस इस मामले के बारे में आपका क्या कहना है मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा वीडियो के अंतर तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चले गास मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में